Good evening dear students, today I will discuss expressing concentration of solutions. आज हम Concentration को एक्सप्रेस करने के तरीके को सीखेंगे, इसको डिस्कस करेंगे। तो किसी भी Solution की Concentration को किस तरह से बताया जाएगा कि ये Solution कितना जो है कंसंट्रेट है, कितना डाइल्यूट है, इसी Solution में कितने परसेंटेज सोल्यूट है या कितने परसेंट सॉल्वेंट है, तो इस तरीके को इसको हम समझेंगे इस वीडियो में। तो Mass Percentage का मतलब होता है वेट बाय वेट। तो आपको पता है कि मास को जो मेजर करने की यूनिट है वह क्या होती है, ग्राम या किलोग्राम में। ग्राम या किलोग्राम में हम क्या करते हैं, मास को डिटरमाइन करते हैं कि इसको शो करते हैं। यहाँ पर देखिए Mass Percentage of component मतलब mass of component in a solution, total mass of solution multiply 100। देखिए mass of a component, mass of a Mass Percentage of component का मतलब होता है कि चाहे आप सोल्यूट का आप कंपोनेंट आप निकालो परसेंटेज, चाहे आप सॉल्वेंट का निकालो। तो इसको हम एक न्यूमेरिकल से समझेंगे। देखिए आपका एक न्यूमेरिकल्स है, calculate the Mass Percentage of aspirin. क्या कहा जा रहा है, calculate the Mass Percentage of aspirin in acetonitrile. किसमें, एसिटोनाइट्राइल में। व्हेन 6.5 ग्राम, जब क्या है 6.5 ग्राम C nine H eight O four यानी कि एस्पिरिन is dissolve in किसमें, एसिटोनाइट्राइल। 450 ग्राम, देखिए ग्राम ग्राम में दिया है। यहाँ पर जो 6.5 ग्राम है ये सोल्यूट है, और जो 450 ग्राम है ये क्या है, सॉल्वेंट है। Which is lesser amount present in a solution are known as the solute. जो कम अमाउंट में किसी Solution में प्रेजेंट होता है वो क्या होता है, solute. Which is greater amount present in a solution are known as solvent. जो किसी Solution में ग्रेटर अमाउंट में होता है वो क्या होता है, सॉल्वेंट होता है। तो यहाँ पर जो है ग्रेटर अमाउंट में यहाँ पर C H three C N है, यानी कि क्या है, एसिटोनाइट्राइल है। ये क्या है आपका सॉल्वेंट, इसको कह सकते हैं। और इसको क्या कह सकते हैं, इसको आप सोल्यूट कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं, सोल्यूट कह सकते हैं। अब इसमें हमको किसका परसेंटेज निकालना है, Mass Percentage of, अगर हम क्या निकालें, एस्पिरिन निकालें, तो लिखेंगे हम Mass Percentage of aspirin, Mass Percentage of aspirin, aspirin is equal to mass of aspirin, क्या, mass of aspirin upon total mass, total mass of solution, total mass of solution multiply by hundred. क्या कर रहे हैं, परसेंटेज में निकाल रहे हैं तो मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड। तो मास ऑफ एस्पिरिन कितना गिवन है, सिक्स पॉइंट फाइव ग्राम। तो mass percentage of aspirin is equal to क्या होगा, सिक्स पॉइंट फाइव ग्राम अपान ये क्या हो गया है, four hundred fifty, four hundred fifty plus six point five multiply hundred. तो टोटल हो जाएगा six point five upon four hundred fifty six point five multiply by hundred. Total आएगा आपका। आप इसको कैसे इजी वे में चेंज करेंगे, देखिए आप डेसिमल हटा दीजिए, sixty five by four five six five, और यहाँ पर हंड्रेड का मल्टीप्लाई है तो यहाँ पर आप डबल जीरो कर देंगे। देखिए four thousand five hundred sixty five है, ये सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड, यानी कि अगर हम दो बार ले जाएंगे तो दो बार में नहीं जाएगा क्योंकि फोर हंड्रेड से ज़्यादा हो जाएगा, लगभग नाइन हंड्रेड आ जाएगा। तो ये क्या आएगा, वन पॉइंट समथिंग आएगा, one point four two four percent आएगा। क्या आएगा, one point four two four percent. इसी तरह देखिए जो आपका मास परसेंट का होता है, इसमें जो सोल्यूट और सॉल्वेंट देंगे, इसमें सोल्यूट और प्लस क्या देंगे, सॉल्वेंट का मास दिया जाएगा। ये क्या होगा, ग्राम में दिया जाएगा या किलोग्राम में दिया जाएगा। अगर सॉल्वेंट का परसेंटेज पूछ रहा है सॉल्वेंट का, तो सॉल्वेंट को क्या करेंगे, ऊपर रखेंगे, मास ऑफ सॉल्वेंट ऊपर रखेंगे और टोटल मास, क्या टोटल मास यानी उसकी सोल्यूट और प्लस सॉल्वेंट का मास रखेंगे मल्टीप्लाई हंड्रेड। अगर, अ, Mass Percentage of solute पूछा जा रहा है तो mass percentage of solute is equal to यहाँ ऊपर क्या रखेंगे, सोल्यूट रखेंगे, नीचे क्या रखेंगे, टोटल मास रखेंगे, सोल्यूट प्लस सॉल्वेंट मल्टीप्लाई क्या रखेंगे, हंड्रेड। इस तरह से हम मास परसेंटेज कैलकुलेट करेंगे। यहाँ पर एक सोल्यूट रहेगा, एक सॉल्वेंट रहेगा, ग्राम या किलोग्राम में दिया जाएगा। जिसका मास परसेंटेज पूछा जा रहा है उसको हम क्या रखेंगे, ऊपर रखेंगे, बाकी दोनों को टोटल करके नीचे रखेंगे, मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड रखेंगे। इस तरह से हम मास परसेंटेज कैलकुलेट करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में वॉल्यूम बाय वॉल्यूम परसेंटेज को हम डिस्कस करेंगे। आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगे हो, आपको समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो चाहे जैसी लगी हो आप कमेंट सेक्शन में अपना जो है, अ, रिस्पांस दें कि आपको वीडियो कैसी लगी।